हेलो स्टूडेंस वेलकम टू माय चैनल डियन ऑनलाइन अकाइडमी आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आज जो वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूं यह फिफ्थ सेमेस्टर का थर्डियर फिफ्थ सेमेस्टर का कुश्चन पेपर है तुथाउजन ट् यानि कि ग्रहविज्ञान का फस्ट पेपर न्यूटिशन एलाइफ साइकल अप्रोच और तीन घंटे की टाइमिंग है असी नंबर का पेपर है दस कोश्चन में से कोई भी पांच कोश्चन आपको करने हैं तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ वीडियो स्टार्ट करने के साथ ही आप लोग उसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग चैनल पर नहीं है चैनल को सक्स्क्राइब कर लें साथ ही बेल अकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिविकेशन आपको टाइमली मिलता रहे क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको बीए बीए सी प्रेला पॉइंट ए है आर डिये दैनिक प्रस्तावित मात्राएं और कोशन नमबर वन का बी है संतुलित आहार यानि बैलेंस डाइट आपको इन पर टिपड़ी लिखनी होगी और कोशन नमबर टू है उर्जा की मांग को प्रभावित करने वाले कारोकों का वर्णन कीज कोशन नमबर थ्री है निमलिकित को समझाईए यानि कि आपको इस पर टिपड़ी लिखनी होगी और पहला जो है कोशन नमबर थ्री का फस्त जो है आहार वीनिमै सूची और सेकेंड है आहार योजना के सिध्धानत ये दोनों पॉइंट्स आपको करने होगे तब आपका ए ध्यान देना आवश्यक है ये हो गया कोशन नमबर फोर कोशन नमबर फाइफ की तरह आते हैं कोशन नमबर फाइफ सभी कोशन जो है हमारे वो 16 नमबर के हैं और जिनमें पॉइंट्स करके दिये हुए है उनमें से आपको दोनों कोशन करने होगे कोशन नमबर फाइफ जो ही हमारा कोश्यन number six गर्भा वस्था में पोशन एवं सन्तुलित आहार के महत्व पर प्रकाश डालिये फिर कोश्यन number seven है कि शोरा वस्था में पोशन तत्वों की मांग की विश्थीत विवेचना कीजिए फिर question number 8 निमलिखित पर टिपड़ी कीजिए इसमें भी आपको टिपड़ी करनी है यानि कि जितने points दिये हैं जब आप यह सारे points complete करेंगे तब आपका एक question complete होता है question number 8 का question number 1 है उपचारात्मक आहार इस पर आपको टिपड़ी लिखनी है next question जो है मारा question number 9 question number 9 है जवर के समय पोशक तत्तों की मांग में किस प्रकार परिवर्तन किये जाते हैं कोई भी question का answer आप देते हैं क्योंकि 16-16 number के question है तो आपको कम से कम 5-6 page का एक answer लिखना होगा इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है next question जो है question number last 10 निम्न पर टिपड़ी कीजिए question number 10 का जो point 1 है यानि question number 1 है वो है diabetes यानि मधु मेह में आहार अगर कोई diabetic है तो उसका क्या आहार होगा उसके बारे में आपको टिपड़ी करनी है दूसरा है उच्छ रख्त चाप में आपका आहार तो ये question हो गए आज का वीडियो मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी लोग पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए और description box को आपको प्लेइलिस्ट अवैलेबल होगी प्लेइलिस्ट आपको BA, BSC, MA, MA, MAD और BAD, BTC की प्लेइलिस्ट अवैलेबल होगी वीडियो उसके PDF भी अवैलेबल होंगे description box में लिंक अवैलेबल होगा वीडियो पसंद आता है तो like करिएगा, share करिएगा, comment करके आप मुझे बता सकते हैं अगर आपको किसी topic पर कोई वीडियो चाहिए मैं पूरी कुशिश करूँगी कि आपको उस topic का वीडियो प्रोवाइड करा सकूँ so students बढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें